तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे Tracnil Sachet के बारे में। अब बात करेंगे भाई इसके फ़ायदे क्या हैं, किन किन लोग को लेना चाहिए, किन को नहीं लेना चाहिए, सारी जानकारी दूंगा, लेने का क्या सही तरीका है। और इसको देखिए दोस्तों, Tracnil Sachet को दोनों ले सकते हैं, मतलब दोनों मतलब मेल फीमेल दोनों ही ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो प्राइस से शुरुआत करूँ तो पैंतालीस रुपये में एक सेसे मिलता है, पाँच ग्राम का सेसे मिलेगा, या फिर बोलें तो पाँच ग्राम उसमें पाउडर या फिर ग्रेन्यूल्स मिलेंगे, ऐसा हम बोल सकते हैं। और देखिए दोस्तों, ये है टोरेंट फार्मा वालों का, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है और इसको कोई भी जो है लोकल मेडिकल है, जो एलोपैथी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से खरीद सकते हो, कहीं से भी मिल जाए ये मेडिसिन मिल जाएगी। या फिर आप चाहें तो ऑनलाइन डिस्काउंट के साथ भी खरीद सकते हैं, उसके लिए गूगल पर सर्च करके आप इसको देख सकते हैं और घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, अगर थोड़ा सा एक नज़र हम इंग्रेडिएंट में डाल लें क्या क्या है, तो देखिए इसमें विटामिन डी थ्री है, Folic Acid है, Myoinositol है। तो इस प्रकार से जो है इसमें आप, आपको इंग्रेडिएंट मिलेंगे। तो चलिए फ़ायदे के बारे में बात करें तो देखिए दोस्तों, इसके जैसे कि हमने बताया कि मेल फीमेल दोनों ही फ़ायदे हैं और फीमेल में काफ़ी जो है Tracnil Sachet देते हैं, जैसे कि Poly Cystic Ovarian Syndrome, जिसको पी सी ओ डी कहते हैं। अगर P C O D P C O S की शिकायत है तो उसमें ये बहुत ही फ़ायदा करता है सेसे लेडीज़ लोगों को। और लेडीज़ लोगों में देखा है अगर पी सी ओ एस या पी सी ओ डी जैसी प्रॉब्लम हो जाए, Cyst की जैसे कि शिकायत हो जाए, तो भाई उनको Infertility होगा, हार्मोन्स में दिक्कत हो जाएगी, पीरियड्स रेगुलर नहीं रहेंगे, कई बार जल्दी आते हैं, कई बार लेट आते हैं, ज़्यादातर लेट आते हैं, Infertility हो जाएगी, बच्चे होने में दिक्कत होगी, कई प्रकार से प्रॉब्लम होती है अगर लेडीज़ों को पी सी ओ एस वगैरह हो जाए तो। अब देखिए इसके अलावा insulin resistance में फ़ायदा करता है, मतलब जो डायबिटीज़ वाले हैं वो भी ले सकते हैं, या फिर कई बार क्या है कि insulin resistance के कारण बहुत सारी प्रॉब्लम होने लगती है, आपको डायबिटीज़ का भी खतरा रहता है, या फिर प्री डायबिटिक है उसमें भी फ़ायदा करेगी मेडिसिन। अब इसके अलावा देखिए ये हार्मोन्स को भी बैलेंस करती है, हार्मोन्स को जो है मेंटेन करेगी, ख़ासतौर से लेडीज़ों में इस प्रकार से प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा ये हड्डियों को मजबूत करेगी। अब हड्डियों को मजबूत करेगी, आपका जो कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन है उसको बढ़ा देती है, जिससे कि आपकी हड्डियाँ, दांत वगैरह ये सब भाई मजबूत होते हैं। इसके अलावा ये मेडिसिन क्या करेगी कि खून की कमी नहीं होने देती है, खून की कमी होने से बचाती है। इसके अलावा देखिए ये जो है, जैसे कि आपने लेडीज़ों में देखा होगा, जैसे कि हार्मोन्स की कोई दिक्कत हो जाती है तो उनके चेहरे पे बाल आने लगते हैं, सर के बाल झड़ने लगते हैं, उल्टा हो जाता है, और इरेगुलर पीरियड्स तो हो ही जाते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि जैसे कि मैंने बताया उसमें फ़ायदा करती है मेडिसिन और आपकी प्रेगनेंसी रेट को ही बढ़ा देती है। तो इस प्रकार से फ़ायदे हैं। हालांकि इसको देखिए आदमी लोग भी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें Folic Acid है, विटामिन जो है डी थ्री है और Myoinositol है, ये जेंट्स भी ले सकते हैं, क्योंकि Myoinositol का फ़ायदा ये होता है कि insulin resistance में ही फ़ायदा करता है, आपका जो शुगर लेवल है उसको मेंटेन करेगा, या कोई डायबिटीज़ की बीमारी उसमें फ़ायदा करेगा। तो दोनों के लिए बहुत ही अच्छे फ़ायदे फ़ायदे हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा ये भाई चलता है किनका, किन के लिए, लेडीज़ लोग के लिए। लेडीज़ को जो है बहुत ही इससे फ़ायदा मिलता है, काफ़ी गायनेकोलॉजिस्ट जो है इसको जो है या डॉक्टर बोलें तो इसको लिखती हैं। अब डोज़ के बारे में बता दें तो कैसे लेना है, तो देखिए एक सेसे जो है आप जूस में ले सकते हैं, पानी में ले सकते हैं। एक गिलास पानी लीजिए, उसमें ये ऐसे ऐसे डालिए और तुरंत घोल के पी लेना है। इस प्रकार से एक दिन में जो है इसको दोस्तों एक ही बार लेना है, दो बार लेने की ज़रूरत नहीं है, एक दिन में एक ही बार लेना होता है।
अब देखिए इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन अगर जैसे कि मेडिसिन सूट नहीं करती, कोई भी मेडिसिन सूट नहीं करती है तो थोड़ा सा क्या होगा, पेट खराब होगा, शरीर में ईचिंग रैशेस होगा, नोजे टाइप लगेगा अगर सूट नहीं करती है तो। बाकी ऐसा इसका कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है। अब भाई बात कर लेते हैं कोई दूसरी मेडिसिन आप पहले से ले रहे हैं तो उसके साथ ले सकते हैं कि नहीं। तो देखिए कोई भी मेडिसिन ले रहे हैं बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन इस टाइप से कोई ख़ास तौर से मायोइनोसिटॉल उसमें नहीं होना चाहिए। बाकी कोई भी मेडिसिन चल रही है वो बिल्कुल ले सकते हैं, या फिर अधिक जानकारी के लिए जो आप डॉक्टर से सलाह करें। आप कब तक लेना है तो ये भी डिपेंड करेगा आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। तो एक से तीन महीने तक लेकर दे सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए। और बाकी रिजल्ट के बारे में बात करें तो एक महीना अगर आप लगातार ले लेते हो इसको तो एक महीने में ही आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों इधर आ, मैं कुछ एडवाइस दूंगा, अगर आप Tracnil Sachet लेते हो तो देखिए कोई भी मेडिसिन लें या फिर कोई भी सप्लीमेंट लें उसमें लाइफस्टाइल मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। आपको डॉक्टर भी बताएंगे। अगर आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो ये बोलेंगे भाई अगर आप कोई भी दवाई ले लो लेकिन साथ ही साथ अगर लाइफस्टाइल सही रखोगे, फॉलो करोगे, कुछ जो है टिप्स हैं, तो आपको अच्छा फ़ायदा इस मेडिसिन का मिलेगा। जैसे कि alcohol, smoking, junk food, fast food, मीठा, ऑयली, बाहर का खाना पीना, ये सब बंद करें, ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। अब सबसे बड़ी चीज़ होती है भाई इधर वजन। जिसका भी वजन ज़्यादा है उसको पचासों बीमारियाँ होंगी, खासतौर से लेडीज़ों में। उनको पी सी ओ एस जैसी बीमारी हो जाएंगी, Cyst की शिकायत हो जाएगी, इसके अलावा और भी बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाएगी, डायबिटीज़ वगैरह, थायराइड वगैरह। तो जो वजन ज़्यादा है अगर आपका, जो भी बॉडी वेट होना चाहिए उतना ही होना चाहिए, उससे अगर ऊपर है तो आपको पचासों प्रकार की बीमारियों का खतरा रहता है। तो वजन को मेंटेन सबसे पहले तो करिए। अब सेकेंडली आपको स्ट्रेस लेवल कम करना है। स्ट्रेस लेवल के अलावा एक दिन में सात से आठ घंटे की नींद लेना भी ज़रूरी है। अब अगर आप नींद नहीं लेंगे तो आपके अंदर के हार्मोन्स वगैरह दिक्कत दिक्कत करेंगे, स्ट्रेस लेवल आपका बढ़ेगा। ये सब आपको करना है। एक्सरसाइज करिए, एक्सरसाइज काफ़ी अच्छी होती है हेल्थ के लिए। साथ ही साथ योगा करिए। अब इतना भी टाइम नहीं मिलता है तो वॉकिंग, साइकिलिंग वगैरह करिए। ये सब आप करिए और साथ में इसको लीजिए Tracnil Sachet को, तो आप देख रहे हैं कि बहुत ही अच्छा जल्दी रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है। और इस टाइप से अगर आपको वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप देखते रहिए और बने रहिए आपके अपने चैनल में knowledge for care.